दोस्त बाहरत और शावत अपरिका के बीच पहला टीटवन्टी मकाबला कापी रोमांच को और हाई वोल्टेज रा तो बताएंगे इस बड़े मकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो और आकरी ओरत कौन्श टीम ने इस बड़े मकाबले को जीत कर टीटवन्टी सिरिज का जीत के साथ किया और कैसे पहले अपरिकी बल्ले बाजो का तुपान देखने को मिला और बाद में कैसे टीम इंडिया के बल्ले बाजो ने पूरी तरेश्य अपरिकी गेंद बाजो को दारा साइ करते होई एक नए रिकोर्ड बना दिया तो बताएंगे आपको पहले टीट मकाबले का पूरा हाइलाइट वीडियो और आकरी और तक कौनशी टीम ने इस बड़े मकाबले को जीत लिया है तो सारी हाइलाइट बताएंगे आप इस वीडियो को एन तक जरू देखते रहे वीडियो को लाइका दीजे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बैल प्त तरह से शंपन हुआ टीम इंडिया की और से कौन-कौन से दिगज खिलाडियों ने ताबर तोड़ पारी के लिए टीम इंडिया का इसकोर कितना रहा तो आये जाने तैप पूरी रिप्योर्ट दोस्त बारत और शावत अपरिका के बीच ये बड़ा मुकाबला डर्वन में केला जाना था लेकिन बारिश के चलते इस बड़े मकाबले में टोस भी नहीं हो सका इसमें इस बड़े मकाबले में कापी इंतजार कराया और आखिरकार इस बड़े मकाबले को बारिश के चलते रद गोशित किया गया इसे में उसके बाद में कोई भी सूपर ओर का बड़ मकाबला भी नहीं खेला जा सका क्योंकि इस बड़े मकाबले को पूरी तरे से रद गोसित कर दिया जिसके चलते आगे इस बड़े मकाबले का आयोजन नहीं हो सका साथी तीन मैचों की टीटवन्टी सीरिज का पहला टीटवन्टी मुकाबला रद हो चुका है इसे में दो टीटवन्टी मुकाबले बच हुए है इसे में टीम इंडिया को अब आगा मी दोनों बड़े मुकाबले जीतने होंगे तबी टीम इंडिया टीटवन्टी सीरिज को नाम करशकती है इसे में अगले दोनों बड़े मुकाबले 14 और 12 दिशंबर को खेले जाएंगे इसे में उम्मिदे के टीम इंडिया इन बड़े मुकाबले को जीत कर सीरीज को अपने नाम करेगा दोस्त आपको कह लगता है टीम इंडिया सीरीज जीतेगा ने जीतेगा से जुड़ी ही अपडेट के लिए आमारी चैनल को सस्क्राइब वीडियो को लाइक एंड से जरू करतीजे ताकि सारी अपडेट आप लोगों को मिलती रहें